Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और अगर नहीं हो तो हो जाइए। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि स्कूल की छत से कूद करके एक लड़के ने जो है अपनी जान दे दी थी, पर सबको पता था कि उसने खुद से अपनी जान नहीं दी है, ये वांग लिंगजियाओ ने ही किया है। सबको पता था कि वही जो है ये उल्टे सीधे काम सारे कर रही है आजकल। स्कूल में सब बातें कर रहे थे एक दूसरे से उसी बच्चे को लेकर के। उस बच्चे के पेरेंट्स आए हुए थे जो कि बहुत बुरी तरह से रो रहे थे। बालकनी से वीइंग और वुयोंग भी ये सब कुछ देख रहे थे। उनके पेरेंट्स को ऐसा रोता देख करके उनकी आंखों से भी आंसू गिरने लगते हैं। उन्हें भी बहुत बुरा लग रहा था उस बच्चे के लिए जो कि खून से बुरी तरह से सना हुआ था। ये भी नहीं पता चल रहा था कि वो बच्चा है कौन, उसका नाम क्या है, उसकी शक्ल भी पहचान में नहीं आ रही थी। उस बच्चे के पेरेंट्स ने पुलिस को फ़ोन कर दिया था और पुलिस जो है वो स्कूल में आ गई थी। पर पुलिस भी आ करके कुछ खास काम नहीं करती। वो उनको समझा देती है उस बच्चे के पेरेंट्स को कि आपके बच्चे ने खुद से अपनी जान दी है, इसे किसी ने धक्का नहीं दिया है, ये खुद से कूदा है। पर उस बच्चे के पेरेंट्स अच्छी तरह से जानते हैं कि ये पुलिस जो है वैन रूहान ने ख़रीद ली है और अब अब वो कुछ नहीं कर सकते। उनकी सारी उम्मीदें टूट चुकी हैं। उन्हें पता है कि उनका बच्चा ऐसे खुद की जान नहीं ले सकता, वो तो जीना चाहता है, उसे तो अपनी ज़िंदगी से बहुत प्यार है। पर अब उस बच्चे के पेरेंट्स कुछ नहीं कर सकते। अब वो करेंगे भी क्या? जो होना था वो तो हो गया, उनका बच्चा तो चला गया ना उन्हें छोड़कर। वो बहुत डरे हुए हैं, उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। वो केस करने का भी सोचे तो किस पे केस करें? स्कूल के प्रिंसिपल पर कि उन्होंने कुछ नहीं किया, वो मेरे बच्चे पर ही दोष लगा रहे हैं, या फिर उस वैन रूहान पर? उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है, वो बहुत डर गए हैं। और अभी उन दोनों की आत्मा चिल्ला चिल्ला कर एक बात कह रही है कि हमें इंसाफ चाहिए, पर अब कुछ नहीं हो सकता। वैन रूहान सबको खरीद लेगा, वो एक माफिया है, वो वो कुछ भी कर सकता है। अब बच्चे के पेरेंट्स डर जाते हैं, अब वो बेचारे करेंगे भी क्या। अब एक हफ्ते बाद का सीन दिखाया जाता है, एक हफ्ता बीत जाता है इन सब बातों को, और, और एक हफ्ते से जो है उनका स्कूल बंद था। अब फिर से बच्चे स्कूल आने लगे हैं। वीइंग और वुयोंग भी स्कूल जाते हैं और इस एक हफ्ते में बहुत कुछ बदल चुका है। वीइंग और वुयोंग की लड़ाई ख़त्म हो चुकी है। अब वो एक दूसरे के साथ पहले की तरह रहते हैं। वुयोंग सिर्फ वीइंग पर ध्यान देता है। वीइंग ने वुयोंग को लिंगजाओ से दूर रहने के लिए कहा है। वुयोंग भी इस बात को मान चुका है। अब वुयोंग अपनी क्लास में बैठा हुआ था। अब वो अपने बैग में जैसे ही हाथ डालता है तो उसके हाथ में एक बॉक्स आता है। वो बॉक्स लिंगजाओ ने ही वुयोंग को दिया हुआ था उनकी फ्रेंडशिप के तौर पर, जब वो उसकी फ्रेंड बनी थी तब।
उसके अंदर एक वॉच है। आज तक भी वुयोंग ने उस वॉच को बाहर नहीं निकाला, ना ही उसे कभी पहना है। अब वुयोंग और विंग एक साथ ही बैठते हैं। अब क्योंकि एक हफ़्ता स्कूल बंद रहा था और एक हफ़्ते बाद जो है सारे बच्चे अपने अपने फ्रेंड्स से मिलते हैं तो फिर से जो है सभी लिंगजाओ की बातें ही करने लगते हैं। अब ऐसे ही जो है एक हफ़्ता और बीत जाता है, पर इस एक हफ़्ते में लिंगजाओ एक बार भी स्कूल नहीं आई। दो हफ़्ते पहले उस लड़के ने अपनी छत से कूद करके जान दे दी थी। ये बात वीइंग और वुयोंग ने अपने पेरेंट्स को नहीं बताई थी, पर फिर भी वीइंग और वुयोंग के पेरेंट्स को ये बात पता थी कि हाँ उसके स्कूल में किसी ने छत से कूद करके जान दे दी है। उनके पेरेंट्स इस बारे में प्रिंसिपल से भी बात करते हैं, पर प्रिंसिपल बोल देते हैं कि हम उस लड़की को जो है स्कूल से निकाल देंगे। उसके पेरेंट्स अब बेफिक्र हो जाते हैं कि हाँ वो लड़की तो स्कूल से चली जाएगी। अब ये बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती। सबको यही लगता था कि लिंगजाओ अभी स्कूल में कभी नहीं आएगी। सब खुश थे इस बात से, पर फिर एक महीने बाद से फिर से लिंगजाओ ने स्कूल में आना स्टार्ट कर दिया था। वो तो वैन रूहान से प्रिंसिपल ने बात की थी कि प्लीज़ एक महीने तक लिंगजाओ को स्कूल में मत भेजिए, नहीं तो इन सभी बच्चों के पेरेंट्स हमें दोष देंगे, क्योंकि उन्हें भी कहीं ना कहीं लगता है कि उस बच्चे की जान लिंगजाओ की वजह से गई है। वैन रूहान ने इस बात को मान लिया। इस वजह से लिंगजाओ एक महीने से स्कूल नहीं आ रही थी। एक महीने बाद से फिर से लिंगजाओ ने स्कूल में आना स्टार्ट कर दिया। अब सब बच्चे फिर से डरने लगे थे। सब बच्चे लिंगजाओ से छुप करके रहते थे, उससे दूर दूर रहते थे, उससे कोई बात नहीं करता था। और ये बात लिंगजाओ को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। यहाँ तक कि वुयोंग भी लिंगजाओ की तरफ देखता भी नहीं था। इस बात से तो उसे कुछ ज़्यादा ही चिढ़ मचती थी। अब लिंगजाओ ने एक दिन वुयोंग से पूछ ही लिया कि तुम मुझसे दूर क्यों रहते हो, तुम मुझसे बात क्यों नहीं करते? तो वुयोंग बोल देता है कि मुझे तुमसे फ्रेंडशिप नहीं रखनी, तुम बहुत बुरी हो, तुमसे बात करना तो दूर की बात है, मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहता। आज के बाद मुझसे कभी बात करने की भी कोशिश मत करना, और हो सके तो प्लीज़ इस स्कूल को छोड़कर चले जाओ। तुम्हें ज़रा सा भी पछतावा नहीं है ना अपने किए का? तुमने एक लड़की का सर फोड़ दिया, एक लड़की की उंगली तोड़ दी और दूसरे लड़की की तो जान ही ले ली। क्या अब तुम खुश हो? ये सब करके तुम्हें क्या मिल गया? हाँ बताओ मुझे। तुम्हें तुम्हें ज़रा सा भी तरस नहीं आया उस बच्चे के पेरेंट्स पे? इस बात को तुम खुद सोच कर देखो लिंग जाओ। तुम तुम किसी इंसान से प्यार करती हो और वो तुम्हें छोड़कर चला जाए। जब तुम्हें पता चले कि वो तुम्हें छोड़कर चला गया है, तुम्हें पता चले कि तुम उसे कभी देख नहीं सकोगी, कि कभी उसे बात नहीं कर सकोगी, तो तुम्हारे दिल में कितना दर्द होगा। सोचो उस बच्चे के बारे में, उसके पेरेंट्स को कितना दुख होता होगा, कितने कितने रोते होंगे वो, तड़पते होंगे अपने बच्चे के लिए, उसे देखने के लिए। तुम्हें तुम्हें तरस नहीं आया उन पर?
तुम तुम ऐसा कैसे कर सकती हो लिंग जाओ? तुम कितनी बुरी हो। मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुम कभी ऐसे काम भी करोगी। तुम तुम बहुत बुरी हो, मैं तुमसे नफरत करता हूँ। आज के बाद मुझसे बात करने की कोशिश भी मत करना, दूर रहो मुझसे। अब ये सब बातें सुन करके लिंगजाओ को आ जाता है बहुत ज़्यादा गुस्सा। वो उठा करके अपने हाथ को वुयोंग के मुंह पे एक थप्पड़ जड़ देती है। वुयोंग का मुंह सीधे से टेढ़ा हो जाता है। अब वुयोंग उसे और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो लिंगजियाओ को पकड़कर ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगता है और फिर बोलता है, मतलब मतलब तुम सच में सुधरोगी नहीं? हाँ, जो कुछ भी तुमने किया है ना लिंगजाओ, तुम्हें शर्म आनी चाहिए उन सब चीज़ों की वजह से। तुम्हें तो कहीं डूब कर मर जाना चाहिए। तुम्हें तुम्हें कोई हक नहीं है जीने का। तुम जैसे राक्षस पता नहीं भगवान कैसे बना देता है। अब फिर से लिंगजाओ को गुस्सा आ जाता है और वो अपना हाथ उठा लेती है फिर से वुयोंग को मारने के लिए। अब वुयोंग थप्पड़ खाने के लिए बिल्कुल तैयार था, उसने अपनी आंखें बंद कर ली थी। पर लिंगजाओ जैसे ही मारने जाती है तब उसका हाथ बीच में ही रुक जाता है, क्योंकि उसके हाथ को वियिंग ने पकड़ लिया था। अब जैसे ही लिंगजाओ देखती है कि उसके हाथ को वियिंग ने पकड़ लिया है, लिंगजाओ उसका खून फिर से उबलने लगता है। वो अपनी आंखों को दिखाने लगती है वियिंग को। वियिंग को इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वियिंग एक स्ट्रॉन्ग ओमेगा है। तो वियिंग लिंगजाओ के हाथ को पकड़कर मोड़ देता है और उसके फेस पे तीन चार थप्पड़ चढ़ देता है और फिर बोलता है, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे भाई पे हाथ उठाने की। तो वुयोंग जैसे ही देखता है वियिंग को इस अवतार में, वुयोंग खुश हो जाता है और फिर बोलता है, वियिंग तुम बिल्कुल सही टाइम पे आए हो, तुम्हें पता है इससे पहले तो इसने मुझे एक थप्पड़ मारा भी था। वियिंग को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है ये सुन करके। वियिंग लिंगजाओ के दोनों हाथों को पकड़ करके पीछे की तरफ चला जाता है, उसके दोनों हाथों को मोड़ देता है और फिर जो है वुयोंग को बोलता है इसके हाथ पकड़ने के लिए। वुयोंग जो है लिंगजाओ के हाथ पकड़ लेता है। अब वियिंग जो है लिंगजाओ के सामने जाता है और उसके सामने जा करके उसके फेस पे तीन चार थप्पड़ और जड़ देता है और बोलता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे भाई को थप्पड़ मारने की? हाँ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुमने क्या सोचा था कि तुमने जैसे औरों की जान ली है तुम मेरे भाई की भी ऐसे ही जान ले लो कि नहीं? तुम भूल गई हो कि मैं अभी जिंदा हूँ, वुयोंग का बड़ा भाई, भले ही मैं एक ओमेगा हूँ पर तुमसे नहीं डरने वाला, तुम्हें मैं छोड़ूंगा नहीं। और आपने पहले सुना होगा कि जुड़वा बच्चे हुए थे यू को, उनमें से एक बच्चा कमज़ोर था जो कि हमारा वुयोंग था अल्फ़ा, और एक बच्चा जो था वो स्ट्रॉन्ग था जो कि हमारा विंग था ओमेगा। तो वुयोंग जैसे कि हमारा बेचारा कमज़ोर था, वो कितनी देर तक बेचारी लिंगजाओ के हाथों को पकड़ कर रख सकता था। उसके हाथों से जो है लिंगजाओ के हाथ छूट जाते हैं। अब लिंगजाओ विंग को मारने के लिए आगे जाती है, पर विंग सामने से हट जाता है और पीछे से भी लिंगजाओ को धक्का दे देता है, जिस वजह से लिंगजाओ नीचे जा गिरती है और उसका सर जो है बेंच में लग जाता है, उसके सर से खून आने लगता है, उसका पूरा फेस ख़राब हो गया था। अब लिंगजाओ को ऐसा लग रहा था कि वो अब वो सुंदर नहीं लगेगी। लिंगजाओ को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो जैसे खड़ी होती है विंग को मारने के लिए, तभी जो है वो बेहोश हो जाती है और फिर से नीचे गिर जाती है।
लिंगजाओ के सर से जो है खून बह रहा था, पर विंग और वुयोंग को उससे कोई लेना देना नहीं था। वो अपना बैग उठाते हैं और घर को निकल जाते हैं। लिंगजियाओ के भाई को जैसे ही पता चलता है कि ये सब कुछ जो है विंग और वुयोंग ने किया है, उसे आ जाता है गुस्सा। दूसरी तरफ़ विंग और वुयोंग इस बात से अनजान कि अब उनकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। वो दोनों जो है मस्ती कर रहे थे। लिंगजियाओ हॉस्पिटल में एडमिट थी। दूसरी तरफ़ विंग और वुयोंग बैठ कर के खाना खा रहे थे। उनके पास में उसकी मोम भी बैठी हुई थी। विंग और वुयोंग बहुत खुश थे क्योंकि उन दोनों को लग रहा था कि शायद अब लिंगजियाओ इस स्कूल को छोड़ देगी, ये सब बुरे काम करना छोड़ देगी क्योंकि उसको सबक मिल चुका है। पर उन्हें नहीं पता था कि ऐसा होगा या नहीं। अब जो है विंग और वुयोंग क्योंकि खुश थे तो वो खुशी खुशी में अपनी मोम को बताते हैं कि कैसे एक लड़की जो है बहुत बुरे बुरे काम करती है और आज कैसे विंग ने उसे पीटा और वुयोंग ने उसके हाथ पकड़े और कैसे विंग ने उसे धक्का दे दिया, उसे गिरा दिया, उसे कैसे चोट लग गई। उसकी मम्मी ये सब बातें सुनती है, उसे लग रहा है कि ये उसके बच्चे जो है मजाक कर रहे हैं और हाँ उसने पीट दिया होगा। उसकी मम्मी इस बात को ज़्यादा सीरियस नहीं लेती। अब ऐसे ही दो हफ्ते बीत जाते हैं इन सब बातों को। इन दो हफ्तों में लिंगजियाओ एक बार भी स्कूल नहीं गई और विंग और वुयोंग अपनी मोम को रोज़ एक न एक बात बताया करते थे लिंगजियाओ के बारे में और उसकी फैमिली के बारे में। ये भी बताया था उन दोनों ने अपनी मोम को कि लिंगजियाओ का जो डैड है वो एक माफिया है, पर उसका नाम नहीं बताया था क्योंकि उन दोनों को भी नहीं पता था। और ये सब बातें भी बताई थी कि कैसे लिंगजियाओ ने एक लड़के की उंगली तोड़ दी थी और कैसे एक लड़के का जो है सर फोड़ दिया था और जो लड़का छत से गिरा था वो गिरा नहीं था खुद से, उसे गिराया था लिंगजियाओ ने ही। ये सब कुछ बातें जो हैं उसकी मोम को वो बता रहे थे विंग और वुयोंग, और साथ में ये भी बता रहे थे कि अब दो हफ्तों से लिंगजियाओ स्कूल नहीं आ रही है। और यही सब बातें जो है यू फैंगमियान को भी बताया करती थी, पर फैंगमियान भी ज़्यादा सीरियस नहीं लिया करता था इन सब बातों को। उन्हें लगता था कि उसके बच्चे मजाक कर रहे हैं, ऐसे कैसे कोई लड़की किसी की जान ले सकती है, किसी की उंगली तोड़ सकती है, किसी का सर फोड़ सकती है। उन्हें यकीन नहीं था इन सब बातों पे। अब ऐसे ही एक हफ्ता और बीत जाता है। अब लिंगजियाओ जो है वो स्कूल आने लगती है, पर अब जो है लिंगजियाओ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया करता था जब भी वो वियिंग और वुयोंग को देखती थी। अब उसे वुयोंग को फ्रेंड नहीं बनाना था, अब उसे वुयोंग को मारना था। वो उससे बदला लेना चाहती थी। उसे नहीं बर्दाश्त होता था जब भी वो याद करती थी उन सब बातों को कि कैसे वुयोंग और विंग ने मिल करके उसे मारा था। अब उसे उन दोनों भाइयों से बदला लेना था। वो उन दोनों भाइयों को ज़िंदा नहीं छोड़ना चाहती थी, उन दोनों की जान ले लेना चाहती थी। और अब उसका गुस्सा दिन पर दिन बढ़ता जा रहा था।
अब बस कैसे भी कुछ भी हो जाए, लिंग जियाओ को सिर्फ बदला चाहिए था वीइंग और वुयोंग से। अब बस वो उन दोनों को मार डालना चाहती थी। और दूसरी तरफ वीइंग और वुयोंग को ये लगता था कि लिंग जियाओ अब सुधर गई है, क्योंकि उसने एक हफ्ते से कुछ भी गलत काम नहीं किया है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया है, किसी को परेशान नहीं किया है, किसी को मारा पीटा नहीं है। तो इस वजह से वीइंग और वुयोंग को लग रहा था कि शायद शायद लिंग जियाओ अब सुधर रही है, क्योंकि लिंग जियाओ वीइंग और वुयोंग से भी बात नहीं किया करती थी। अब उन्हें क्या पता कि उनके लाइफ में क्या होने वाला है और क्या नहीं। अब संडे का दिन था, वीइंग और वुयोंग घर पर थे। लैन शिचैन की तबीयत ख़राब थी, इस वजह से यू ही, फैंगमियान और चिरैन ये चारों के चारों जो है शिचैन से मिलने गए हुए थे हॉस्टल में। यानली अपनी फ्रेंड से मिलने गई हुई थी। वीइंग और वुयोंग और जियांग चेंग ये तीनों घर पर अकेले थे। अब वुयोंग जो है वो बोलता है वीइंग और जियांग चेंग को कि चलो ना यार बाहर चलते हैं, घर पे बैठे बोर हो रहे हैं, बाहर चलते हैं, कुछ अच्छा सा खा के आते हैं और फिर जो है घर पे आके गेम खेलेंगे। जियांग चेंग बोलता है नहीं यार मेरा मन नहीं है। वीइंग बोलता है जियांग चेंग चलो ना यार बाहर चलते हैं, कुछ खाते हैं, मज़ा आएगा, फिर गेम खेलेंगे आकर के, या फिर हम मूवी देखने चलते हैं। अब जियांग चेंग बोलता है यार मेरा बाहर जाने का सच में मन नहीं है, अगर तुम दोनों का इतना ही मन है तो तुम जाओ। वुयोंग बोलता है प्लीज़ जियांग चेंग चलो ना। अब जियांग चेंग बोलता है नहीं यार मैं नहीं जाऊंगा, मैं थका हुआ हूँ, आज संडे है, मैं थोड़ा रेस्ट करना चाहता हूँ, हम अगले संडे चलेंगे पक्का, प्लीज़। वुयोंग बोलता है नहीं वीइंग चलो हम दोनों चलते हैं। तो जो जियांग चेंग है वो बोलता है वैसे तुम दोनों जाओगे कहाँ? वीइंग बोलता है बस यहीं पास में जाएंगे। वुयोंग भी बोलता है हाँ पास में जाएंगे। जियांग चेंग बोलता है खबरदार अगर तुम ज़्यादा दूर गए तो। वुयोंग बोलता है नहीं नहीं ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे पक्का। विंग भी बोलता है हाँ ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, पास में ही जाएंगे। और हाँ जियांग चेंग हम कुछ भी खा कर नहीं आएंगे, हम घर पे लेके आएंगे, फिर हम तीनों मिलकर खाएंगे, ठीक है, और फिर हम गेम खेलेंगे और फिर आराम से सो जाएंगे। जियांग चेंग बोलता है हाँ ये अच्छा आइडिया है, पर अगर तुम ज़्यादा दूर गए ना फिर सच में देख लेना, मैं डैड को बता दूंगा और फिर तुम दोनों को मार पड़ेगी। तो वुयोंग बोलता है अरे यार जियांग चेंग कितनी बार बोलूँ, हम दोनों ने बोला ना हम ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, पास में ही जाएंगे। तो जियांग चेंग बोलता है मैं कैसे यकीन कर लूँ तुम दोनों पर, और, और अगर तुम दोनों को कुछ हो गया तो डैड तो मुझे ही डांटेंगे ना कि तूने क्यों भेजा इन दोनों को। वीइंग बोलता है जियांग चेंग को, जियांग चेंग मैं तुमसे बड़ा हूँ और मुझे तुम्हारी टेंशन होनी चाहिए ना कि तुम्हें मेरी, ठीक है, मैं वुयोंग का अच्छे से ख्याल रख लूँगा क्योंकि मैं इसका बड़ा भाई हूँ, है ना वुयोंग। वुयोंग बोलता है हाँ वीइंग है ना, वीइंग मुझे हर किसी से बचा लेता है। तो जो जियांग चेंग है वो बोलता है ठीक है तुम दोनों जाओ। वीइंग और वुयोंग जाने लगते हैं, वो रूम से निकलते हैं, फिर सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं। जैसे ही वो नीचे उतरते हैं पीछे से जियांग चेंग आवाज़ लगाता है तुम दोनों ने अपने अपने फ़ोन ले लिए ना? वो दोनों हाँ बोलते हैं और अपना अपना फ़ोन दिखाते हैं। अब जियांग चेंग बोलता है दोनों के दोनों अपने अपने फ़ोन की लोकेशन ऑन कर लो, मैं दोनों को चेक करूँगा कौन कहाँ जा रहा है और कौन कहाँ, कहीं तुम दोनों मुझे धोखा देने लगे और कहीं दूर चले जाओ तो।
जल्दी करो। विंग और वुयोंग दोनों अपने हाथ को ज़ोर से अपने सर पे मारते और फिर बोलते जांग चैंग तुम नहीं सुधरोगे, है ना? और वो दोनों जो है अपने अपने फ़ोन की लोकेशन ऑन कर लेते हैं और जांग चैंग को दिखा देते हैं। अब जांग चैंग बोलता है हाँ हाँ ठीक है ठीक है, पर जल्दी आना। विंग बोलता है हम्म और अगर तुम्हें कुछ चाहिए होगा ना तो हमें फ़ोन करके बता देना, हम वो भी ले आएंगे। जियांग चैंग बोलता है हाँ ठीक है, पर तुम दोनों जल्दी आना, मैं लास्ट बार बोल रहा हूँ। विंग बोलता है हाँ हाँ जल्दी आ जाएंगे। वुयोंग भी बोलता है हाँ अपना ख्याल रखना पीछे से, कहीं पता चले हम तीन चार साल बाद आए और, और तुम हमारा इंतज़ार करते करते बूढ़े हो गए। और ऐसा बोल करके विंग और वुयोंग दोनों हंसने लगते हैं। जियांग चैंग बोलता है तुम दोनों को मैं छोड़ूंगा नहीं। वुयोंग बोलता है अरे अरे हम जा रहे हैं। जियांग चैंग बोलता है हाँ हाँ जाओ जल्दी जाओ, कहीं पता चले कि तुम दोनों को मैं जाने से पहले यहीं पर मार डालूँ। अब वुयोंग बोलता है अरे चैंग तुम्हें तो पता है ना हम मजाक कर रहे थे। चैंग बोलता है हाँ हाँ मुझे पता है तुम मजाक कर रहे थे, अगर तुम सीरियस होते तब तक कि क्या तुम जिंदा होते। वुयोंग बोलता है अरे चैंग मैं जा रहा हूँ, इससे पहले कि हम दोनों तुम्हारे हाथों से मर जाएं। अब चैंग बोलता है हाँ हाँ जल्दी जाओ तुम दोनों, और हाँ कुछ अच्छा सा खाने को लेके आना। तो जो वुयोंग है वो बोलता है हाँ तुम्हें जो पसंद है हम वो लेकर आएंगे। तो जो चैंग है वो बोलता है हम्म। अब जो वुयोंग है वो बोलता है ठीक है चैंग हम दोनों जा रहे हैं, ठीक है करते रहना हमारी लोकेशन चेक। चैंग बोलता है हाँ हाँ ज़रूर करूँगा। अब जो है विंग और वुयोंग जाने लगते हैं, कुछ कदम जा करके वो फिर से रुक जाते हैं। अब वुयोंग जो है वो पीछे मुड़ता है और चैंग को देखता है और अब वुयोंग अपने हाथों से एक हार्ट शेप बनाता है और चैंग को दिखाता है। चैंग देख करके एक प्यारी सी स्माइल करता है। विंग बोलता है चलो भी अब वुयोंग। वुयोंग बोलता है हाँ हाँ चलो। वुयोंग जो है बाय बोल देता है चैंग को और चला जाता है। ओके गाइज आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना, बाय बाय।